प्रभु का धन्यवाद हो। फिर से एक बार प्रभु ने हमें मौका दिया कि हम प्रभु का वचन को पढ़ें और उसके ऊपर मनन करें। आज हम बाइबल अध्ययन के लिए पढ़ेंगे रोमियो, उसका चौदहवा अध्याय और उसकी एक से बारह आयत तक पढ़ेंगे। जो विश्वास में निर्बल है उसे अपनी संगति में ले लो, परंतु उसकी शंकाओं पर विवाद करने के लिए नहीं। एक को विश्वास है कि सब कुछ खाना उचित है, परंतु जो विश्वास में निर्बल है वह साग पात ही खाता है। खाने वाला न खाने वाले को तुच्छ न जाने और न खाने वाला खाने वालों पर दोष न लगाए, क्योंकि परमेश्वर ने उसे ग्रहण किया है। तू कौन है जो दूसरे के सेवक पर दोष लगाता है? उसका स्थिर रहना या गिर जाना उसके स्वामी ही से संबंध रखता है, वरन यह स्थिर ही कर दिया जाएगा, क्योंकि प्रभु उसे स्थिर रख सकता है। कोई तो एक दिन के दूसरे से बढ़कर मानता है और कोई सब दिनों को एक समान मानता है। हर एक अपने ही मन में निश्चय कर ले, जो कुछ दिन को मानता है वह प्रभु के लिए मानता है, जो खाता है वह प्रभु के लिए खाता है, क्योंकि वह परमेश्वर का धन्यवाद करता है, और जो नहीं खाता वह प्रभु के लिए नहीं खाता और परमेश्वर का धन्यवाद करता है। क्योंकि हम में से ना तो कोई अपने लिए जीता है और न कोई अपने लिए मरता है। यदि हम जीवित हैं तो प्रभु के लिए जीवित है, और यदि मरते हैं तो प्रभु के लिए मरते हैं। अतः हम जिए या मरे, हम प्रभु ही के हैं। क्योंकि मसीह इसलिए मरा और जी उठा कि वह मरे हुए में और मरे हुए और जीवित तो दोनों का प्रभु है। तो अपने भाई पर क्यों दोष लगाता है, या तू फिर क्यों अपने भाई को तुच्छ जानता है? हम सबके सब परमेश्वर के न्यायासन के सामने खड़े होंगे, क्योंकि लिखा है, प्रभु कहता है, मेरे जीवन की सौगंध हर एक घुटना मेरे सामने टिकेगा और हर एक जीव परमेश्वर को अंगीकार करेंगे। इसलिए हम में से हर एक परमेश्वर को अपना अपना लेखा देगा। प्रभु इस जो हमने वचन पढ़ा उसको आशीषित करें। जो हमने ये एक से बारह आयत पढ़ा उसमें बेसिकली प्रभु हमें दूसरे के ऊपर दोष नहीं लगाने के लिए के ऊपर हमें वचन हमें अगुवाई करता है कि अपने भाइयों पर हमें दोष नहीं लगाना है। देखिए, प्रभु इस दुनिया में हम आया, हम पापी ही थे, हम परमेश्वर के वैरी थे, लेकिन प्रभु जब इस दुनिया में आया तो वो हमें दोष लगाने के लिए नहीं आया, हमको दंडित करने के लिए नहीं आया, और हमें ये बताने के लिए नहीं आया कि हमने ये किया, हमने आ, ये पाप किया, हमने ये गलती किया, हमने ये अधर्म का काम किया, ऐसा बताने के लिए नहीं आया, लेकिन हमको बचाने के लिए परमेश्वर इस दुनिया में आया और वो भी हमें ढूंढते आया। जब हम खो गए थे तो हमें ढूँढने के लिए परमेश्वर, हमें बचाने के लिए परमेश्वर इस दुनिया में आया। क्योंकि देखिए, परमेश्वर हमसे प्रेम करता है और जब हमें कोई प्रेम करता है तो वो प्रेम हमें बहुत कुछ चीज़ों हमें हमारे जीवन में दे के जाता है। तो परमेश्वर का प्रेम हमें हमें जो दिया गया है वो हमें दोष नहीं लगाता है, लेकिन हमें बचाता है और हमें इस प्रेम से भरता है ताकि हम भी दूसरों को प्रेम करने पाएँ। हमने देखिए, प्रभु का वचन कहता है, उसने हमें नमूना दिया है कि हम दूसरों को प्रेम करें। देखिए, जब हम जब प्रभु यीशु मसीह को क्रूस के ऊपर लटकाया गया, उस टाइम पे एक चोर जो था, एक डाकू जो था, एक हत्यारा जो था, वो प्रभु की निंदा कर रहा था को आपने दूसरे को बचाया, अपने आप को बचा लो करके, या ऐसा करके कुछ उसकी ठट्ठा मजाक वो कर रहा था। लेकिन परमेश्वर ने उसको कोई ऐसा कुछ बताया नहीं, उसको कोई विरोध नहीं किया। परमेश्वर को जो लोग दोषी ठहरा रहे थे, कितने लोग उसके विरोध में थे और उसके विरोध में वो लोग सब लोग बात करते थे, लेकिन परमेश्वर कभी भी किसी को दोषित नहीं ठहराते थे। ये परमेश्वर का सबसे बड़ा आ, आ, बात है कि वो हमें प्रेम करता है, हमें दोषित नहीं ठहराता है। देखिए, हम दोषित होने से आ, हम ये नहीं कि हम हमने देखिए हम गलती करते हैं, उसका मतलब ये नहीं है कि परमेश्वर हमें बचाता है, हमें उससे छुड़ाता है या हमको क्षमा करता है। उसका मतलब ये नहीं कि हम दोषित नहीं या हमने गलत नहीं किया। अगर हमने गलती किया है तो वो गलत तो है ही, लेकिन परमेश्वर का परमेश्वर का एक जो गुण है वो है हम उसको प्रेम करना, हमें बचाने का, हमको क्षमा करने का। देखिए, प्रभु का वचन कहता है जितना पूर्व पश्चिम से दूर है, इतना उसने हमारे पापों को दूर कर दिया है हमारे जीवन से। क्या ये परमेश्वर का प्रेम नहीं है? उसने हमें अनंत प्रेम किया है, अपना पवित्र लहू बहाने के द्वारा वो हमें प्रेम करता है। देखिए, आज हमें प्रभु का वचन हमें ये अगुवाई करता है, हमें दूसरे के ऊपर दोष नहीं लगाना है, क्योंकि वो प्रभु का वचन ये कहता है, जब आप दूसरे के ऊपर दोष लगाते हैं, हमारे ऊपर भी दोष लगाया जाएगा।
देखिए, हम कई बार देखते हैं हमारे जीवन में हमारे पड़ोसी हो सकते हैं, हमारे मित्र हो सकते हैं, हमारे कलीसिया के दोस्त हो सकते हैं या हमारे कोई आसपास के लोग हो सकते हैं। कई बार आ, आ, हम आ, लोगों को दोषी ठहराते हैं या हमको दोषी ठहराया जाता है, लेकिन प्रभु का वचन कहता है हमें किसी को दोषित नहीं ठहराया। देखिए, दोषित होने से बावजूद भी कई बार हम देखिए, बात यहाँ पे ये आती है कि कई बार हमें जब हम चर्च में जाते हैं, हमें अपना पास्टर हमें कोई चीज़ के लिए हम गलती करते हैं, हमें बताते हैं आपने ये गलती किया है, तो वहाँ पे एक आदमी को सुधारने की या आदमी को जो गलती है उसको बताने की एक बात, वो चीज़ अलग होती है। लेकिन कई बार क्या होता है कि हम इंटेंशनली या ऐसा करके कई लोगों के ऊपर हम दोषित लगाते हैं, मतलब उसके विरोध में हमारे मन में कुछ चीज़ होने से हम उसको दोषित ठहरा लेते हैं, तो ये यहाँ पे गलत चीज़ है। गलती है, हम मानते हैं किसी ने हमारे विरोध में गलती किया है या कुछ ऐसा काम किया है, हमारे विरोध में किया है नहीं किया वो इम्पोर्टेंस नहीं, लेकिन हम हमको पता है उसने कुछ किया है तो हमें उसको छोड़ देना चाहिए या उसको उसके ऊपर हम गलती गल, गलत आरोप लगाना नहीं चाहिए या उसको हम भूल जाना चाहिए, उसके ऊपर हम दोष उसको नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि वचन हमें कहता है क्योंकि जब हम उसको दोषित ठहराते हैं हम अपने आप को भी दोषित ठहराते हैं या हमें दोषित ठहराया जाएगा। जब हम दूसरे को दोषित ठहराएंगे हमें कोई दोषित ठहराया जाएगा। देखिए, हर एक इंसान के जीवन में कुछ न कुछ कमी है, घटी है, और हमारे हम जब जीवन जीते हैं कुछ ऐसी बातें हमारे जीवन में आती है, लेकिन परमेश्वर हमें कहता है हमें अपने भाइयों के ऊपर, अपने पड़ोसी के ऊपर दोषित नहीं लगाना, दोष नहीं लगाना है उसको। हमारा इंटेंशन कई बार ऐसा होता है, हम अपने बच्चों को जब वो गलती करते हैं या कुछ ऐसे काम करते हैं, हम उसको डांटते हैं, उसको सुधारने के लिए या ऐसा नहीं करने के लिए हम उसको ये करते हैं, ये एक अलग चीज़ है। लेकिन हम कई बार क्या होता है, इंटेंशनली अपने दिल में किसी के प्रति कुछ कड़वापन है, वैरभाव है या जलन है या कहीं ऐसे भाव होने से हम अगर दूसरे को दोषी ठहराते हैं तो ये दोषी ठहराना हमारे लिए उचित नहीं है। सबके लिए हमें दूसरे को दोषी ठहराने का परमेश्वर हमसे वादा, हमें वचन देता है कि हमें दूसरे को दोषित लगाने का नहीं है।
क्योंकि परमेश्वर का वचन कहता है हम दूसरों को जित दोषित ठहराते हैं ठहराते हैं तो हम पर भी दोषित हमें भी दोषित ठहराया जाएगा। तो हमको अगर दोषित कोई न ठहराए उसके लिए हमको बेटर है हम किसी को दोषित नहीं ठहराएँ, या किसी के बातों में हम या किसी के जीवन के बारे में हम ज़्यादा ये हस्तक्षेप न करें, लेकिन हम उसके लिए प्रार्थना कर सकते हैं। या हम उसके लिए देखिए प्रभु का वचन कहता अपने सताने वालों के लिए आप प्रार्थना करो करके। तो प्रभु इस वचन के द्वारा हमें आज ये कहना चाहता है कि हमें दूसरे के ऊपर दोषित नहीं करना है, दूसरे को दोषित नहीं ठहराना है और सबके साथ मेल मिलाप के रह के अपना जीवन को जीना है। तो आज इस वचन के द्वारा प्रभु आप सबको आशीषित करें। आमीन।